हेलो फ्रेंद्स, वेल्कम टू माइ योट्यूब चैनल किट्टी की रसोई फ्रेंद्स, आज मैं चिक्किन मखनी हांडी बनाने जा रहे हूँ चिक्किन मखनी हांडी खाने में बहुती ज्यादा डिलिशिस बनता है आप इसे घर पे बहुती आसानी से बना सकते हो और ये खाने में बहुती टेस्टी लगता है आप इसे घर पे बना कर अपने गैस्ट को सर्व कर सकते हो कोई भी पार्टी फंक्शन हो तो आप इसे बना सकते हो चिकेन मखनी हांडी के साथ आप चापाती, तंदूरी रोटी, नान, परांठे, कुछ भी खा सकते हो इस अभी के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है चिकेन मखनी हांडी बिलकुल धापे जैसा इसे आप घर पर बना कर तयार कर सकते हो तो फ्रेंज चलिए चिकेन मखनी हांडी को बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल किट्टी की रुसोई को और बैल आइकन दबाईए मेरी लेटस्ट कोकिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चिकेन मखनी हांडी को बनाने के लिए फ्रेंज सबसे पहले मैंने चिकेन लिया है ये मैंने 800 ग्राम चिकेन लिया है और मैंने विद बॉन चिकेन लिया है और safe chicken से चाड़ल चीकन को मैंने पहले अच्छे से पानी से धो कर साथ लिया था और इसे मैंने एक छनी में रख दिया था ताकि इसका अगस्टर पानि ज्रों निकल जाए अबCause अब हमें चिकन को मैरेat करना है जिसके लिए मैं इसमें एक चमच अत्रक और लसन का पेस्ट आ रहे हूं एक चमच मैं इसमें नमक एड़ कर रहे हूं और एक छोटा चमच ही मैं इसमें काली मेचिका पार अब इन सारे इंग्रीडियन्स को हम अच्छे से मिला लेंगे जिसके लिए हम अपने हातों का यूज करेंगे हम इसे अच्छी से लगाएंगे ताकि इस सारे इंग्रीडियन्स पूरे चिकन में अच्छी से लग जाएं कि हमने अग्रकलशन का पेस्ट और नामक मिर्ची को पूरे चिकन में अच्छी से लगा दिया हैं अब मैं इसे आदे घंटे के लिए मेरिनेट करूंगी जब तक चिकन मेरिनेट हो रहा है तो हम इसके लिए मख्नी ग्रेवी को बना कर रेडी कर लेते हैं जिसके लिए मैंने लिया है तमाटरों को मैंने इस तरह से स्लाइसेज में कट कर लिया है हरी मिर्ची लिया है जिसे मैंने इस तरह से पीसेज में कट करके रेडी कर लिया है और इसके इलावा मैंने अद्रक और लसन का पेस्ट लिया है मैंने चार लॉंग लिया है और तीन छोती इलाइची लिय और मैंने बटर लिया है अब मैंने फ्राइपेन को गैस पर चड़ा दिया है और इसमें मैं स्लाइसेंज में कटे हुए टमाटर को डाल रही हूं और साथी में मैं इसमें हरी मिर्ची को डाल दूँगी अगर आप तीखा कम पसंद करते हो तो आप हरी मिर्ची को कम कॉंटिटी में भी आड़ कर सकते हो या स्किप कर सकते हो और हम इसमें अब लॉंग को भी डाल देंगे और साथी में मैं इसमें छोटी इलाइची को डालूँगे और छोटी इलाइची को मैं हल्का सा छील कर इसके अंदर डाल दूँगे दो चमच मैं इसमें अदर को लसन का पेस्ट एड कर रहे हूँ एक चमच मैं इसमें लमक डाल रहे हूँ और आथा छोटा चमच मैं इसमें लाल मिची का पाउडर डाल रहे हूँ अब हम इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे और सारे इंग्रीडियंट्स को हम अच्छे से मिला लेंगे और पहले हम इसकी ग्रेवी में बॉयल को आने देंगे ग्रेवी में बॉयल आ चुका है अब हम गैस को मीडियम टू स्लो फ्लेम पे कर देंगे और इसे धक्के में 4-5 मिनट के लिए पतने के लिए छोड़ दूगी 4-5 मिनट हो चुके हैं, अब हम इसे चेक कर लेते हैं टमाटर जो है, अच्छी से सॉफ्ट हो चुके हैं अब हम स्पून या स्पैचुला की हेल्ब से टमाटर को हलका हलका सप्रेस कर देंगे ताकि इसका सारा पल्ब जो है इसकी ग्रेवी में आ जाए और टमाटर जो है यह अच्छे से मैश हो जाए तमाटर को हमने अच्छे से मैश कर लिया है अब हम फिर से गैस को मीडियम टु स्लो फ्लेम पे करके इसे ढखके में 2 से 3 मिनट के लिए और पतने के लिए छोड़ दूगी इसे पत्ते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं अब हम गैस को आफ कर देंगे अब मैंने एक ये बावल लिया है और ये छनी ली है इस छनी की हैल्ब से हमने जो टमाटर को पकाया है उसे हम छनी से लिका छान लेंगे हम टमाटर की ग्रेवी को छनी में डाल देंगे और इसे हम स्पून से हलकाल का सा प्रेस करते हुए इसकी ग्रेवी जो है उसे निकाल लेंगे इस तरह से जो टमाटर के छिलके होंगे या हरी मिर्ची के छिलके लॉंग इलाईची जो हमने डाला है यह सब जो है इसे हम निकाल देंगे और इन सब का जो फ्लेवर है वो इसकी ग्रेवी में आ चुका है देखिए सारी ग्रेवी को हमने निकाल लिया है और इसमें खाली टम तर हम ने चो टमाट्र की ग्रेवी को रेडे़ी किया है, उसे हम इस पैन के अंदर डाल देंगे और ये मैंने बटर लिया है, अब हम इसमें बटर को डालेंगे बटर को हम ग्रेवी में पहले अच्छे से मैल्ट कर लेंगे देखिए बटल जो है यह अच्छे से ग्रेवी में मैट हो चुका है अब यह मैंने क्रीम ली है मैं तीन से चार बड़े चमच क्रीम जो है उसे इसके अंदर डाल दूँगी आप चाहे तो इसके जगा फ्रेश क्रीम या फ्रेश मलाई भी यूज़ कर सकते हो सीम को भी हम ग्रेवी में अच्छे से मिला लेंगे और इसे मैं तीन से चार मिनट तक पकने के लिए छोड़ दूँगी गैस को मैं मीडियम फ्लेम पे कर दूँगी अब मैं इसमें एक चमच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर एड़ कर रहे हूँ और कश्मीरी मिर्ची को भी हम ग्रेवी में अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम एक मिनट तक और पकने देंगे और कश्मीरी लाल मिर्ची पाऊडर जो है यह बिलकुल भी तीखी नहीं होती है लेकिन इससे कलर जो है वो भूट भड़िया है कि अब मैंने कसूरी मेती को हम इसके अंदर डाल देंगे और कसूरी मेती इसे पहले मैड़ अच्छे और मिन तब पकने दूंगे मथनी बन के बिल्कुल रेड़ी है अब हम गैस के लिए प्यास की मेंने प्यूरी बनाकर रेड़ी कर लिया इसके इलाव़ा मैंने लाज निच्छी पाउडर हल्दी पाउडर धनिया पाउडर कसूरी में थी भूने हुए जीदे का पाउडर और गरम मसाला पाउडर लिया है अब मैंने कड़ाई को गैस पे चाड़ा दिया है और इसमें मैं ऑईल को डाल रही हूँ और इसे पहले हम अच्छे से गरम कर लेंगे ऑईल अच्छे से गरम हो चुका है अब हम इसमें प्यास की प्यूरी को एट कर देंगे असे हम अच्छे से मिला लेंगे अब हमें प्यास को अच्छे से भूनना है हम इसे अच्छे ने और तब तक भूनेंगे जब तक प्यास जो है ये गॉल्डन ब्राउन नहों जडब और वेवेब कर दो जो जाए अब हमने जो चिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्ष चिकेन को मैंने प्यास के मसाले के साथ में 3-4 मिनट तक अच्छे से भून लिया है अब हम इसमें spices को एड़ करेंगे हम इसमें healthy powder, लार मिर्ची powder, धनिया powder, भूने हुए जीजे का powder और नमक को एड़ करेंगे और इन सारे मसालों को हम चिकेन में अच्छे से मिला लेंगे और फ्रेंट जब हमने चिकेन को मेरिनेट किया था या उसकी मथनी ग्रेवी रेडी की थी उस टाइम पे भी हमने लाल मिर्ची पाउडर और नमक का यूज किया हुआ है तो इस टाइम पे आप नमक और लाल मिच्ची पाउडर को खली सबजी में एज़स्ट करने के लिए डालिए अगर ज़रूरत हो तो अब हम गैस को मेडियम टू हाई फ्रेम पे करेंगे और इसे हम अच्छे से भून लेंगे इसे हम लगातार चलाते रहेंगे और इसे हमें 4-5 मिनद तक अच्छे से मसालों के साथ में भून लिया है अब हमने जो मखनी ग्रेवी को बना के रखा है उस मखनी ग्रेवी को हम इसके अंदर डाल देंगे और हम चिकन को ग्रेवी में अच्छे से मिला लेंगे अगर आपको ग्रेवी कम लग रही हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी एड़ कर सकते हो लेकिन मैं इसमें खाली ग्रेवी को ही आड़ कर रही हूँ अब हम इसमें पहले बॉयल को आने देंगे ग्रेवी में बॉय आ चुका है अब हम गैस को मेडियम टू स्लो फ्रेम पे करेंगे और इसे ढखके में 15-16 मिनट तक पतने के लिए छोड़ दूँगी ताकि चिकन भी अच्छे से रेडी हो जाए और हमारा चिकन मतनी ग्रेवी बनकर रेडी हो जाए इसको पतते हुए 15-16 मिनट का समय हो चुका है अब हम चिकन को चेक कर लेंगे देखिए फ्रेंड चिकन कितना बढ़िया लग रहा है और इसकी ग्रेवी कितनी बढ़िया लग रही है अब मैं इसमें गरा मसाला पाउडर ऐड कर रहे हूँ और साथ ही में मैं इसमें रॉस्टेड और क्रश की हुई थोड़ी सी कसूरी मय थी अब्यूंग रहे हूँ और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे चिकन मखनी हांडी खाने की लिए बिल्कुल रेडी है अब हम गर्मा गरम चिकन मखनी हांडी को सर्फ करेंगे गार्निशिंग के लिए मैं इसके उपर थोड़ी सी रोस्टेड और क्रश की हुई कसूरी में थी डाल रही हूँ पिल्कुल धाबे या रेस्टोरेंट जैसा चिकन मखनी हांडी को आप घर पे बना कर रेडी कर सकते हो यह आपकी फैमिली में सबको बहुती पसंद आने वाला है और जब भी कोई फैमिली गेट टुगेदर हो या गेस्ट आ जाए तो आप उने इस चिकन मखनी हांडी को बना कर सर्फ कर सकते हो यह उनको भी बहुती पसंद आएगा और आप इसे तंदूरी रोटी बटर नान के साथ मिखा सकते हो तो फ्रेंस आप इस चिकन मखनी हांडी को अपने घर पे जरूर ट्राई कीजे और अपने रिव्यूस मेरे साथ जरूर शेयर कीजे और कुछ भी पूछना चाहते हो आप इस रेसेपी के बारे में तो आप ना भूले मेरा यूट्यूब चैनल किट्टी की रसोई थेंक यू फ्रेंस